Hello guys, today we will study modal verb passive voice. देखिए हम आज जो है, जो हमारी मॉडल वर्ब है, उनकी passive voice की स्टडी करेंगे। देखिए मॉडल वर्ब हमारी कौन कौन सी होती है? जैसे हमारी जो है मॉडल वर्ब जो है होती है, कैन है हमारी, कुड है, मे है, एम ए वाई मे है, माइट है, शुड है, वुड है, आउट टू है, मस्ट है। देखिए ये सभी हमारे मॉडल वर्ब में आती है। अब इनकी देखिए हमें पैसिव में चेंज करना है, इसको passive voice बनानी है हमें मॉडल वर्ब की। देखिए अब passive voice में चेंज करने के लिए देखिए कोई नहीं, बहुत इजी है ये passive voice. यदि आपको देखिए कोई चीज़ ज्ञान रखते हो तो बहुत इजी है, इसमें कुछ भी ज़्यादा वो करना नहीं है। देखिए जिस सेंटेंस जो जिस सेंटेंस में जो मॉडल वर्ब आई हुई है उसके बाद में हम बी और प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा देते हैं, इससे ही हमारी पैसिव बन जाती है। देखिए सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट तो पहले की तरह ही चेंज हो गए, केवल हमने इसमें लगाया है जो भी मॉडल वर्ब आई है, can, could, may, might, must, should, ought to, जो भी वर्ब आई हो हमारी मॉडल वर्ब, उसके बाद में बी हम लगा देते हैं, तो ये ऐसे ही हमारा पैसिव बन जाता है। तो देखिए इसका जो हमारा स्ट्रक्चर है पैसिव का वही हो जाएगा सब्जेक्ट, क्योंकि देखिए ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट में यहाँ चेंज कर दिया हमने। Can, could, may, might, should, would, ought to, must. अब इसके बाद में देखिए केवल बी लगाया हमने, बी का ध्यान रखिए, कई बार देखिए हम क्या होता है बी को भूल जाते हैं, ये बहुत महत्वपूर्ण चीज है कि बी को हमेशा ध्यान रखें। वर्ब की थर्ड फॉर्म बाई प्लस हमारा जो सब्जेक्ट था हमने उसे ऑब्जेक्ट में चेंज कर दिया है। देखिए फॉर एग्जांपल देखिए, कविता इस काम को कर सकती है। देखिए कैन का जो प्रयोग करते हैं हम एबिलिटी के लिए करते हैं, जिस काम की हमारे अंदर कैपेबिलिटी होती है काम करने की, तो वहां पर जो है हम सकती है आ रहा, देखिए यहाँ पर सकती है तो प्रेजेंट में है सेंटेंस, क्योंकि है बाद में आ रहा है, सकती आ रहा है तो कैन लगेगा, शुद्धि बात है। तो Kavita can do this work, तो देखिए ये हमारा सब्जेक्ट हो गया, ये हमारा जो है मॉडल वर्ब हो गया, डू हमारी मेन वर्ब हो गई और this work हमारा ऑब्जेक्ट हो गया। देखिए सेंटेंस का स्ट्रक्चर आपको पूरा अच्छी तरह पता होना चाहिए। अब देखिए जो ऑब्जेक्ट है उसको शुरू में ले आइए, तो this work, ठीक है। Can use हो रहा तो आप भी can he use कर लेना, कुछ नहीं उसमें चेंज करना। Could use हो रहा तो आप भी could use करिए, केवल अपनी तरफ से आपको केवल बी को यूज करना है, बी आपने अपनी तरफ से यूज करना है। वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज करनी है तो जो हमारा डू है, डू की जो थर्ड फॉर्म होती है वो डन होती है। Do did done, do Did और डन, डन हमारी थर्ड फॉर्म होती है, ठीक है ना। तो डन को यूज करा हमने, बाई जो कविता है, कविता को हम जो है लास्ट में ऑब्जेक्ट के स्थान पर ले जाते हैं। तो यह कार्य कविता के द्वारा किया जा सकता है। सेकंड देखिए, इसमें हमारा नेक्स्ट एग्जांपल देखिए, देखिए ए का मतलब जो है यहाँ पर जो है active voice से है। We should help the poor, हम गरीबों की सहायता कर सक, हमें गरीबों की सहायता करनी चाहिए। देखिए शुड का मतलब जो है चाहिए से होता है, जहां पर हम कोई एडवाइस देते हैं तो एडवाइस के लिए हम चाहिए के लिए शुड का यूज करते हैं। देखिए the poor जो है गरीब लोग होते हैं, तो ये हमारा ऑब्जेक्ट है। तो the poor इसको यहाँ पर ले आइए शुरू में, तो the poor should है तो शुड लगा दीजिए, कैन है तो कैन लगा देते हैं, शुड है तो शुड लगा दीजिए, बी अपनी तरफ से आपको लगाना है, वर्ब की थर्ड फॉर्म यूज करनी है, तो यहाँ पर हेल्प की जगह हेल्प्ड हो जाएगा और बाई अपनी तरफ से लगाना है। और यहाँ पर देखिए वी है, वी का जो हमारा ऑब्जेक्ट होता है वो अस होता है, तो the poor should be helped by us, गरीबों की हमारे द्वारा सहायता की जानी चाहिए। देखिए लास्ट सेंटेंस देखिए, इसमें लास्ट सेंटेंस ये हमारा ये कह रहा है कि some girls could sing song, ठीक है। तो यहाँ पर जो है हमने इसका active voice बना हुआ है, कुछ लड़कियां गीत गा सकती थी, कुछ लड़कियां गीत गा सकती थी, क्योंकि यहाँ पर कुड का यूज हुआ है, सेंटेंस हमारा पास्ट में है। अब देखिए कुड है तो आप भी कुड ही लगा दीजिए, आपको कोई मैटर नहीं है इसमें। तो हमारा देखिए ऑब्जेक्ट सॉन्ग्स है, तो सॉन्ग को शुरू में ले आइए, सॉन्ग्स। अब कुड है तो कुड को आप ऐसे ही लगा दीजिए, बी अपनी तरफ से लगाना है, वर्ब की थर्ड फॉर्म लगानी है, तो sing sang sung, S U N G sung आ जाएगी, और बाई और जो है सम गर्ल्स जो था उसे ऑब्जेक्ट बना दीजिए, सम गर्ल्स हो जाता है, ठीक है। तो ये हमारे देखिए मॉडल वर्ब की पैसिव जो है हमारी फिनिश हो जाती है। देखिए ये हमारा जो चैनल है SHIKSHA BHARATI SPS channel का नेम है। यदि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आती है तो कृपया करके देखिए इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और यदि वीडियो पसंद ना आए तो कोई बात ही नहीं है, फिर सब्सक्राइब करने के लिए फिर देखने की कोई बात ही नहीं है। और यदि कहीं कोई दिक्कत आती है तो उसका प्लीज़ कमेंट करके बता दीजिए, हम उसे और जो है रिफॉर्म करने का प्रयास करेंगे। Thank you very much.